फाइनली इस हफ्ते की दूसरी movie Crew starring Tabu, Kareena Kapoor, Kriti Sanon देख ली है मैंने। तो जहां हमने पिछले हफ्ते तीन लौंडों को खुराफात वगैरह मचाते हुए देखा था मडगांव एक्सप्रेस में, वहीं दूसरी तरफ इस हफ्ते तीन मोहतरमाएं हवा में उधम मचाती हुई नजर आ रही हैं। इसकी स्टोरी की अगर बात करें तो वो एग्जैक्टली बिल्कुल वैसी ही है जैसे इसके ट्रेलर वगैरह में देखने को मिल रही थी। तो कहानी है तीन एयर होस्टेस की जिन्हें लास्ट छह महीने से सैलरी वगैरह नहीं मिली है एंड एयरलाइंस के डेली अलाउंसेस के बेसिस पे भी किसी तरीके से उनका गुजारा बस चल रहा होता है एंड इसी चीज से फ्रस्ट्रेट होकर वो उलपटांग चीजों में हाथ मारती है पैसे वगैरह अर्न करने के लिए। एंड ठीक इसी दौरान इन तीनों को पता चलता है कि जिस एयरलाइन कंपनी के लिए ये लोग काम कर रही थी वो बैंकरप्ट हो चुकी है एंड उसका ओनर सारे स्टाफ मेंबर्स का पैसा वगैरह हड़प कर सीधा अब्रॉड रफू चक्कर हो चुका है। सुनी सुनी सी कहानी लगती है ना। एंड इसके बाद कैसे ये तीनों उस इंसान को अच्छा खासा सबक सिखाते हैं उसी बारे में पूरी मूवी है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा अपनी तीनों हीरोइंस के बारे में जिनकी आपस की केमिस्ट्री काफी जबरदस्त है। इनफैक्ट ये मूवी का सबसे बड़ा सेलिंग पॉइंट भी है। तीनों ही एक्ट्रेसेस को एकदम अलग किस्म की पर्सनालिटी दी गई है पिक्चर के अंदर एंड वो काफी जच भी रही है अपने अपने कैरेक्टर्स में। स्पेशली तब्बू जो मेरे लिए क्लियरली स्टैंड आउट करती है in terms of the performance, उसके witty one liners and the way she delivers it spot on. Picture की एक और बात जो मेरे को बहुत अच्छी लगी कि ये बेकार में ऐसी कोई मेल बैशिंग वगैरह करती हुई नजर नहीं आती। इनफैक्ट सपोर्टिंग रोल्स में जो मेल कैरेक्टर्स हैं जैसे कि दलजीत और कपिल शर्मा का जो कैरेक्टर है, they are actually quite well written. And surprisingly Kapil भाई साहब जच भी रहे हैं अपने रोल के अंदर, जो कि एज सच कोई प्रॉपर कॉमेडी कैरेक्टर नहीं है जो वो प्ले कर रहे हैं। पिक्चर का basic premise is quite interesting and promising but sadly it could not deliver in terms of a good script and direction. मतलब कि इसके प्लॉट में एक अच्छा खासा पोटेंशियल था to be a non stop mad comedy, but unfortunately ये अपने फन और मस्ती वाले सेगमेंट्स को बस ऐसे छू के निकल जाती है, जिसकी वजह से वो जो लास्टिंग इंपैक्ट आना चाहिए था वो नहीं आ पाता। कहीं कहीं जगह आपको काफी ज्यादा हंसी आती है बट फिर अचानक से वो विटी वन लाइनर्स और फनी सिचुएशंस का अकाल सा पड़ जाता है। इन्हीं सारी चीजों के चलते ये बस आपको एक हाफ हार्टेड मजा ही दे पाती है और ज्यादा कुछ नहीं। जब आपके पास इतनी अच्छी कास्ट हो जिनके कैरेक्टर्स के साथ आप न जाने क्या कुछ नहीं कर सकते, उसको इस तरीके से वेस्ट कर देना not good. इसके अलावा पिक्चर का music is nice but not memorable enough. तो overall Crew is a decent watch and उसमें भी majority of the credit goes to the lead actors of the movie जिन्होंने अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी एंड इन्हीं के लिए एटलीस्ट एक बार तो इस पिक्चर को ओटीटी पे देखा जा ही सकता है। तो बस आज के रिव्यू में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए khushal ke vichaar.